Hello dosto, मैं हूं Pushkar, स्वागत है मेरे चैनल में एक बार फिर। आज मैं इस वीडियो में बात करूंगा, एक सब्सक्राइबर हैं, काफ़ी एज्ड हैं, फ्रॉम कोलकाता। तो उन्होंने मेरे से एक क्वेश्चन किया है कि अगर कार छोटा सा accident हो जाता है या फिर ऐसा accident हो जाता है कि car start नहीं होती है, जिसमें कि उसको वापस स्टार्ट करने के लिए एक फ्यूल पंप RESET BUTTON आता है, जो कि उन्होंने बताया है, और उसी के बारे में बात करूंगा इस वीडियो में। तो पहले तो उनका धन्यवाद, उनको thank you कि उन्होंने मेरे को एक टॉपिक बताया वीडियो को बनाने के लिए। और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, ये वाकई में मैंने रिसर्च करी, थोड़ा सा पता लगाया तो वाकई में बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक निकला। तो इसमें ये है कि छोटा मोटा accident होता है या फिर ऐसा accident होता है कि जिसमें कार इतनी डैमेज नहीं होती है कि चलने लायक ना हो, तो उसमें अगर फ्यूल सप्लाई बंद हो जाती है, अपन स्टार्ट करते हैं कार को आफ्टर कॉलिजन और स्टार्ट नहीं होती है कार, तो उसका प्रोसेस है सीधा सीधा। लेकिन मैं उनको बताना चाहूँगा सब्सक्राइबर को और आप सबको व्यूअर्स को कि ये जो fuel fuel pump reset button है अपनी इंडिया में नहीं आता है, ecosport में तो नहीं है, और अदर कार्स का मेरे को अभी नॉलेज नहीं है क्योंकि मैंने उनको चेक भी नहीं किया है। तो ecosport का अपन फ्यूल पंप RESET BUTTON एक जो अपना इग्निशन है बाइक की और अपना push start stop button button आता है, तो वो तो वो दोनों चीज ही अपना फ्यूल पंप RESET BUTTON होता है, अलग से कोई RESET BUTTON नहीं है। और आजकल स्मार्ट कार्स हैं तो उनमें सब में यही सिस्टम है। और पहले RESET BUTTON आता था और वो जैसे अंडर द ग्लव बॉक्स या फिर पीछे बूट स्पेस में साइड में कहीं लेफ्ट लेफ्ट बीम के नीचे या फिर कहीं अपने इधर उधर मतलब छुपा हुआ रहता था। तो अपने इन कार्स में नहीं है और इंडिया की ecosport में भी कहीं reset fuel pump reset button नहीं है। तो आपको मैं प्रोसेस बताऊंगा करके तो कैसे, लेकिन हाँ करने के जो तरीका है, स्टेप्स हैं, वो पूरी बताऊंगा इस वीडियो में। तो आप ध्यान से देखें देखें, सुने, समझें और आगे अगर खुदा ना खास्ता आपके साथ ऐसा होता है तो आप उसको याद करके या फिर उसको ध्यान में रख के आप अपना और इस वीडियो के माध्यम से आप उस चीज़ को चला पाएँ, कार को वापस स्टार्ट कर पाएँ। तो आपको मैनुअल में भी बताऊंगा मैं, तो ford EcoSport की मैनुअल है उसमें भी ऐसा है कि कॉलिजन के बाद में अगर कार को रीस्टार्ट करना हो तो कैसे करें और लीकिंग चेक करना और सारी चीज़ें पूरा स्टेप बताऊंगा कि कैसे कैसे करना है अपने को और कार आराम से स्टार्ट हो जाएगी। तो ठीक है, चलते हैं कार में। तो दोस्तों अब मैं कार में चल रहा हूँ, कार में आ गया हूँ।
आपको मैं ये भी बता दूंगा और ये भी बता रहा हूँ कि यूट्यूब पे केवल एक दो वीडियो मिलेंगी आपको, और जो भी इंडिया के बाहर की हैं, इंडिया में कोई अभी तक ऐसी फ्यूल पंप रीसेट बटन वाली कोई वीडियो नहीं है। तो अब आपका ये देखिए ford EcoSport का मैनुअल है ये, ये देखिए, और इसमें 129 पेज नंबर है जिसमें बता रखा है रोड साइड इमरजेंसीज। तो इसमें देखिए फ्यूल शट ऑफ बटन है, फ्यूल शट ऑफ के नाम से है, और वार्निंग में if your vehicle has been involved in a crash, have the fuel system choked, failure to follow this instruction could result in fire, personal injury or death. तो ये बता रहा है कि अगर क्रैश हो जाती है और फ्यूल चेक करें, और अगर फेल हो जाता है तो आपकी इंजरी हो सकती है, और इसका स्टेप बताया है। तो ये देखिए, जैसा कि आप देख सकते हैं, कॉलिजन के बाद में switch off the ignition, ignition को स्विच ऑफ करें, switch to start position, start position पे आए और स्विच ऑफ द इग्निशन, फिर इग्निशन को ऑफ करें, switch on the ignition to re enable the fuel pump, और स्विच ऑन करें इग्निशन को वापस ताकि फ्यूल पंप री इनेबल हो जाए, ताकि फ्यूल सप्लाई चालू हो जाए। और ये स्टेप्स नीचे हैं, ये देखिए, अगर क्रैश हो जाता है, एक्सीडेंट हो जाता है, फिर उसके बाद में कार स्टार्ट नहीं होती है, तो आपको ये स्टेप अपनाने पड़ेंगे कार को वापस फ्यूल देने के लिए। सबसे पहले स्टार्ट स्टॉप बटन अपने को पुश करना है। ये देखिए, press the start stop push button to switch off the ignition. ये उन कार्स में है जिसमें पुश, ये पुश बटन नहीं आता है, स्टार्ट स्टॉप बटन नहीं आता है, और ये उन कार की स्टेप है जिसमें स्टार्ट स्टॉप बटन दे रखा होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं अपनी ecosport में स्टार्ट स्टॉप बटन इंजन वाला है। तो आप सबसे पहले press the start stop button to switch off the ignition, ये बटन दबाइए, इग्निशन को ऑफ कीजिए। फिर आप brake pedal, press the brake pedal and press the button to switch on the ignition. तो आप ब्रेक पेडल पे पैर रखते हुए उसको प्रेस करेंगे और ये बटन दबाएंगे, फिर हटाइए और स्टार्ट स्टॉप बटन को स्विच ऑफ कीजिए ताकि इग्निशन ऑफ हो जाए। फिर you can either attempt to start the engine by pressing the brake pedal and the start stop button और switch on the ignition only by pressing the start stop button without pressing the brake pedal, both ways re enable the fuel system. फिर आपको दोबारा इस फोर्थ स्टेप से पहले आपको मतलब जो लास्ट में स्टेप होगी उससे क्या है कि कार स्टार्ट करनी है, उससे पहले आपको एक बार नीचे सारी जगह चेक करना है कि कहीं तो लीक तो नहीं हो रहा है। और फिर सारी जगह चेक करने के बाद में अगर कहीं भी लीक आपको नज़र नहीं आता है तो आप फोर्थ स्टेप आगे प्रेस कर सकते हैं और ब्रेक पेडल दबा के या क्लच दबा करके आप स्टार्ट कर सकते हैं और आपकी कार स्टार्ट हो जाएगी। और आप मैकेनिक के पास या फिर इंश्योरेंस कंपनी के पास या फिर ऑथराइज्ड डीलर के पास आप जाकर अपनी कार को दे सकते हैं, क्लेम उठा सकते हैं, गाड़ी सही करवा सकते हैं और गाड़ी ले सकते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस था आपको समझाने का कि क्रैश के बाद में अगर कार नहीं चलती है तो क्या करें। तो आप मेरे को कमेंट करके बताइए, और भगवान न चाहे किसी के साथ ऐसा हो, और अगर बाई चांस ऐसा हो जाता है, ऐसी इंजरी हो जाती है, तो आप ये प्रोसेस करके आप आराम से कार चला सकते हैं, अपने आगे मंजिल पे पहुंच सकते हैं जहां आपको जाना है। और ऐसे ही वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपको और कौन सा पॉइंट जो आपके मन में है, ताकि मैं उसको समझा सकूं और मैं भी समझ सकूं, क्योंकि पूरी चीज़ें मेरे को भी नहीं आती हैं। कोई टॉपिक आता है तो मैं उसके ऊपर जाता हूँ, रिसर्च करता हूँ ताकि आपको समझा सकूँ और सबके लिए सहूलियत हो सके, सबको हेल्प कर सकूँ। और सीट बेल्ट हेलमेट का ध्यान रखें। और कई मजाक करते हैं लेकिन उनका मजाक भी सही है, चलो मजाक हो जाता है। और अपने परिवार का ध्यान रखें। Thank you.